हेलो एब्रीवन स्वागत है आपका मिशन गूर्खुल पर यह हमार जनरल एकाउंटिंग प्रिस्पल का लेक्ट लेक्चर से चल रहा है यह हमारा उसका से सेकेंड वीडियो है फर्स वीडियो जिन्होंने नहीं देखा है पहले फर्स वीडियो देख लें फिर इसे देखें फर्स वीडियो में हमने अकाउंटिंग की समझ पैदा की थी साथ एक आपके सब्सक्रात के सब्सक्रान थेक पास अबेष। आपके पास एक सवाल इस question को पहले आप लोग देखिए क्या इसकी आपको समझ होती है कैसे आप इसको tackle करते हो और उसके साथ ही साथ हम आगे इस screen आप स्क्रीन से ले लो और धीरे-धीरे जैसे लेक्चर बिल्ड होता जाएगा इन सब का आपको correct जवाब भी मिलता जाएगा और नहीं अगर मिलता है तो फिर भी आप इन्हें अभी के समझ के हिसाब से उसे attempt करना है तो पिछले जो हम पिछले वीडियो में हमने जो accounting के terminology discuss करें थे तो वहाँ पर हमने कुछ जो important terminology थी वह हमने वहाँ पर छोड़ी थी यह करते वे कि next lecture में यहीं से continue करेंगे तो जो हमने छोड़ा था वह क्या था हमारा asset capital and liabilities तो चलिए वहीं से शुरू करते हैं asset क्या है asset कोई भी ऐसी चीजें जो business को फायदा या तो अभी दे रही है या फिर देने वाली है वह आपके लिए क्या हो जाएगी asset हो जाएगी तो वैसे कौन-कौन सी चीजें हो सकती है तो वैसे आपके पास कोई वैसे तिंग सकते हैं जैसे कुछ में सेंद्रीज है विल्डिंग है वहाँ पर आपको ऐसे इस दोर पर कहा जा रहा है क्योंकि यह चीज आपको business को operate करने में आपको कुछ ने कुछ फायदा यह दे रही है मैं सिंद्रीज नहीं रहोगे तो आप प्रोडक्शन कैसे करो विल्डिंग नहीं रहोगे तो आप काम कहां पर करोगे वैसे ही जो हमारे debtors listeners वह दे जो हमने पिछले lecture में इसके बारे में चर्चा की थी डेटर की समझाओं यह में डेटर्स कौन है यह हम अभी जान रहे हैं तो डेटर्स कौन है तो डेटर्स जो हमें पैसा बिजनस को पैसा वह चुकाने वाले हैं आज नहीं तो कल चुकाने वाले हैं तो वह भी हमारे क्या है हमारे पास तो और हो सकते हैं आपके जो prepaid payments हैं जैसे अगर मान लो कि आपका जो rent है rent आपने three month का rent जो है एक ही साथ payment कर दिया तो three month के rent को जो आपने payment कर दिया तो यह क्या हूआ अपका prepaid payment का आपने करा एक मन्थ आपने रहा लेकिन उस facility को अब आप दो मंध उसकते हैं आपर करेंट हो सकते हैं वो एक तरीके से long term of ूब के लिए उन्हें होलड किया जाता है जैसे कि अगर आपके-अपका आपने त्रक्स लगा रख Мы आपके लिए एसित अपकी फीक्सट एसैट everyday सब्वैसे हैं कूछ current assets सोते हैं करने का मतलब मतलब कि इन्हें आप ह्फ शॉट न के लिए होल्ड करते हो सव रिखक्जो है son ही जो आपको पैसा देने वाले हैं वह आपके जो हैं करेंट assets हो जाते हैं और एसेट को मैं एक और तरीके से देख सकते हैं कि tangible और intangible tangible कहने मतलब कि जिन्हें है आप touch send like a how electrical 2005 आपके कर ले रहे हो तो यह सब आपके हो गए टैंजीबल एसेट्स वहीं कुछ इंटैंजीबल एसेट्स हो सकते हैं जैसे कंपनी के कुछ अगर ब्रांड बनी हुई है इमेज बनी हुई है उसका कुछ अगर मार्केट में गुडविल है तो यह सब आपके हो गए क्या बिजनस में लगाया है वह आपका capital है capital है कि हमने बात कर ली अब liabilities देख लेते हैं क्या होता है तो liabilities वैसे जो नॉर्मल liability word है इससे भी आपकी इसका जो है जो मतलब है बिल्कुल same to same वही मतलब यहां पर भी है जैसे कहा जाता है ना कि हमेरे उपर शब्रेशन के अघृ करना है तो आपको सकते हैं या और आपके जो creditors है जो समान मंगाया है कही से मंगाया है उसे आपने भी payment नहीं किया है वह आज नहीं तो कल आपको तो उसे पेमिंट देना ही है तो वह आपके क्रेडिटर्स हो गए और आपके आउटस्टेंडिंग एक्सपेंसेज हो गए जैसे आपके मानलो और्गनेजेशन में अपने आज मंत की लास्ट kalian आज बटेनी थी लेकिन आपने कुछ वजह के कारण उनकी सल्री रुक ली सारे स्टाफ की सहल रुक लिए दस दिनों के लिए पंद्रा दिनों के लिए आप ने उसकी सेलरी नहीं दीं तो एकला आप अभी रोक है उसrien लैकिन आपके खतम हो गया वह खर्च आपको 10 दिन के बाद करना ही पड़ेगा जैसे आपका बिजली का बिल आया आप उसे अभी पेमेंट उसका तुरत पेमेंट नहीं किया कि नेक्स मंत ही कर देंगे तो वह खर्च आपको करना ही पड़ेगा तो आपके आउटस्टेंडिंग एक्सपेंसे जो गए वह भी आपकी लाइविलिटी जो गए तो यह हमारे पिछले लेक्चर का पार्ट था जो हमने वहां पर छोड़ा था कि हम नेक्स लेक्चर को यहीं से शुरू करने वाले हैं यह जो सवाल बगर हैं को एक करते रहना है आप कमेंट नहीं ज्यादा इंट्रेक्टिव होने वाला है तो इस सवाल के जो एंसर से वह आप अगर लाइव देख रहे हो तो कमेंट करते जाओ लाइव नहीं देख रहे हो तो अपने नोट्बुक में एड करते जाओ और बाद में हम लोग उसे एक वीडियो में सारे कोस्टिंस को क रुआतावर का जो सौल सद्सों to on a while करेंगे को तो पिछले लेक्टिर हमने यह तो जाना था कि एक कान सब्सक्राद क्या है वह बिजनस का लैंग्वेज है तो एकक माणाटिंग जो हम कर रहे हैं थजिए लेंग्वेज में हमने का माध्म करना होका अगर बिजनस की बार I है तो बिजनस की बिजनस की हालत कैसी है उसकी तबियत अच्छी है बुरी है तो वह एकाउंटिंग की लैंग एकाउंटिंग की जो भासा हमने जो समझी थी उसी भासा में यह हमें बताना है कि एकाउंटिंग की जो बिजनस है बिजनस की क्या उसकी खबर है क्या उसका हाल है तो और हमने ये भी जाना था कि accounting के process को करने के बाद हमें उसे communicate करना है और communication वो जो हम करते हैं वो final accounts के form में करेंगे तो ये तो हमने वहां तक की बात को discuss कर लिया अब जितने भी लोग accounting का काम कर रहे हैं वो तो वो किसी न किसी खास convention को follow करेंगे किसी न किसी खास जो concept है principles हैं उसे उने follow करना ही पड़ेगा क्यूंप लग करना पड़ेगा क्यूंकि uniformity बनी रहे है हमने जो काम किया और आपने जो काम किया किसी और परसन ने जो काम किया तो बिल्कुल सेम उनिफॉर्म सा लगे ऐसा नहीं कि आपने जो काम कर रहा है वह मुझे समझ में नहीं आ रहा है तो ऐसे तो बात चलेगी नहीं जैसे हमने यहां पर कहा कि एक लैंग्वेज है अगर मै मैं आप से जैपनीज में बात करने लगूं तो यह तो नहीं चलेगा ना तो एक continuity होनी चाहिए consistency होनी चाहिए और वो कैसे आएगी जब हम क्योई खास principles किसी खास जो हमारे concepts हैं उन्हें follow करेंगे तो वो जो concepts हैं वो जो principles हैं उन्हें हम क्या करते हैं जेनरल जेनरली एसेप्टेड एकाउंटिंग प्रिंसपल जी ए ए पी इस गैप इस इसे आप पूछा भी जा सकता है इसकी अब्रिवियेशन भी पूछी जा सकती है हलाकि यह काफी जादा common है एक्जाम में आने की probability न के बराबर है गैप का full form तो नहीं पूछा जाना प्रोसेस है उसका बैक बोन है जो यह जो ग्राउंड रूस जो तयार करता है इसी के बेस पर हम लोग जो सारा काम है वो करेंगे है तो जो regulatory authorities होती है जैसे इंडिया की regulatory authority क्या है ICAI Institute of Chartered Accountant of India तो यह जो है कुछ जो regulations बनाते हैं और फिर बाद में जाके ministry of corporate affairs इन्हें notify कर देती है तो वह एक तरीके से नियम बन जाते हैं तो वह कुछ अपना जो है प्रिंस्पल जो है आपको बता बता देती हैं और फिर उन्हीं के तरीके से हमें काम करना होता है तो यह जो हमनों लोग यहां पर discuss करेंगे उन्हें अलग-अलग authors कुछ अलग-अलग नाम से बताते हैं interchangeably उसे use किया जाता है लेकिन वह कुल मिला जुला के बात एक ही है जैसे कोई आपको कहेंगे कि जनरली यह से basic accounting concepts कुछ कहलेंगे कुछомина basic accounting conventions कुछ बोलेंगे कुछ basic accounting principles बोलेंगे तो यह सब सेम ही बात है तो चले शुरू करते हैं देखते हैं कौन-कौन से हमारे basic accounting concepts तो basic accounting concepts जो हमारे हैं यहां पे जो मैंने लिस्ट बना के लिख रखा है यह हमारे हैं basic accounting concepts इन्हें as keyword आप लोग treat करेंगे क्योंकि इन ही की समझ से आपका पूरा chapter का समझ बिल्ड होने वाला है अगर आप में से अगर इस में से आप किसी के उपर भी unfuse हो जाओगे तो फिर आपको कहीं न कहीं आप कोई न कोई सवाल गलत करके ही आओगे एक्जाम में और इससे सवाल अक्सर हाई पूछे जाते हैं और यह बिल्कुल आप इस बात से शोर ही मानों कि इससे एक नए एक सवाल आपके भी एक्जाम में आने ही वाला है तो देखते हैं क्या है हमारे जो कॉंसेप्ट जो हमारा फर्स्ट कॉंसेप्ट है वह क्या है हमारा एंटिटी कॉंसेप्ट एंटिटी कॉंसेप्ट क्या कहता है कि बिजनस का जो ओनर है और बिजनस है दोनों सेप्रेट इंटिटी है दोनों को आपको मिक्स नहीं करना है और दो बीजनेस के ओनर को और बीजनेस वह दोनों एक दूसरे से अलग है OLFE जो इसके भूख्स प्रिपेर करने हैं वह करना है वह step नहीं बनाऊगे वह आप बिजनेस के प्रस्पेक्टिर से बनाऊगे अब अब अगर आप बात करो कि हमारे जो मेरा मालों की एक दुकान है दुकान में मैंने अपने कुछ समान वगरा रख रखे हैं और कुछ फरनीचर वगरा भी हैं दुकान में हैं अब जो मेरा घर का फरनीचर है वो जो मेरा पर्सनल एसेट है वो बिजनस का एसेट में हम काउंट नहीं करेंगे वैसे जो मेरे पर्सनल ट्रांजेक्शन है मैं अपने कहीं और के पैसे से मतलब बिजनस के पैसे से हटके जो कहीं और का मेरा जो पर्सनल सेविंग है वहां से वागर मैं कुछ खर्चे करता हूं तो वह मेरा पर्सनल ट्रांजेक्शन हो जाता है तो उसे बिजनस के रिकॉर्ड में हमें नहीं इंक्लूट करना है कुल मिला कि इस कॉंसेप्ट का मतलब है कि आपको भाईया बिजनस को एक सेपरेट इंटीटी के तौर पर ट्रीट करना है जैसे की एक्जा लाएश की independent र्खा अब देखो क्या हो रहा है एर 我們 ईह होने यहां पे मेंटेन रखा अब देखो क्या हो रहा है यह सातलाक रुप्या है यह कापिटल के फार्मेंड दिया जाएगा वो बिजनस का Capital है वह आज नहीं तो कल वो Business के वो जो काप्टल है तो मीट इस फैमली एक्स्पेंस वह अपने फैमली के कुछ खर्चे के लिए 5,000 रुपई यह वहाँ से निकाल रहे हैं तो यह सब आपके बिजनस के जैसे यहां पर मिस्टर एक्स का एक्जामपल है वहां पर आप कहा दिया जाएगा कि क्या कि यह जो ट्रांजेक्शन है क्या इसे बिजनस के रिकॉर्ड में डालेंगे नहीं डालेंगे या फिर ऐसा कहा दिया जाए कि इस ट्रांजेक्शन को इन्होंने बिजनस के हो जाएगा अब जो सेकेंड हमारा क्या है मनी मेजर्मेंट कॉंसेप्ट है यह क्या कहता है कि सिर्फ वैसे ही ट्रांजेक्शन को हम लोग एक नॉलेज करेंगे जो की वीच कैन में नहीं एक नॉलेज किया ही नहीं जा सकता है जैसे आपने एक मैनेजर को हायर किया यह क्या एक ऐसा इवेंट हुआ मैनेजर को हायर करने वाला तो वहां पर पैसे का तो लेन दिन अभी हुआ नहीं है तो इसे हम वहां पर बिजनस के रिकॉर्ड में अभी लिखेंगे नही आपके जो creative team है business में जो creative teams होती है पाफी skilled creative team है एक से इनोवेटिव आइडिया लेके आती है तो कोई person कितना innovative है कितना intellectual है कितना intelligent है वो सब तो आपको पैसे के फॉर्म में आपको मापने का उसका कोई पैमाना है नहीं तो वो सब यहां पर हम लोग को करना भी नहीं है कि तो जो पैसे के फॉर्म में हम लोग उसे पैसे के फॉर्म में उसका जो acknowledgement हम लोग कर सकते हैं सिर्फ उन्हीं का record हमें रखना है तो यह हो गया आपका क्या तो मनी मेजर्मेंड कोंसेब्ट मैं सात ही सात जो क्विश्टन से यहां पर दिये जा रहे हैं यह मैंने जान भूझ तरीके से रखाय है ऐस नहीं कि यहाँ पर मैंने मनी मजर्मेंड कंसेफ को हैं पड़ाया तो Kollegeर हन feministी इसलिए रखा कि आप लोग थोड़ा दिमाग लगाओ कि हाईस मिu duas कि ग्याइस का एंसर के चलो ठीख है नेक्स्ट जो हमारा कॉंसेप्ट क्या है फोर्द काझसान काूंसेप्ट तो गोंग कांसेप्ट यह कहता है कि आपका जो वह आदि अननत्कालों तक आप का चलता रहेगा ऐसा नहीं कि आपका ब वीजनस घ्रीजा तुरत कल ही कहत्म होने वाला यह सोग खी इस सोच के साथ आपको लिजिए साBlack आपने चला statistics चलाना नहीं है आपको हमेसा पॉजीटिब श्विंटीव हो हमारा बिजनस जो है अभी तो साल दो साल पांक साल दस साल कुछ होने ही वाला नहीं है बिल्कुल इनफानाइट टाइम तक हमारा बिजनस चलने वाला 50,000 रुपय है 50,000 में अगर मैंने कम्प्यूटर खरता है कम्प्यूटर की जो लाइफ है मिनमम अगर हम पांच साल भी अगर मान के चलते हैं कि पांच साल इस जो हमने यहां पर एसेट जो हमारा यह अब आया है इसे पांच साल तक कुछ ना कुछ सर्विशेज लेने वाले हैं कि खाली आपका युटिलीटी रहे तो उस वह कम्प्यूटर नेकर सब्सक्राइब कर सकते हैं कम्प्यूटर एसे ही पढ़ा रहे तो उसका क्या वीजनस में यूटिल रहे आपका कुछ नहीं तो वैसे ही 50,000 रुपय का जो आपने एक कंप्यूटर खर्दा वह पांच साल तक उसकी बेनिफिट आप लेने वाले हो तो क्या पचास जार रुपई यहां जो हमने यहां पर खर्चा करा है पचास जार रुपया क्या हमें सिर्फ अभी जो मानलों की आज के डेट में मैंने वह खर्च करा तो सिर्फ आज की देट जिस टाइम लाइन के लिए उसे आप यूज करने वाले हो उस पूरे में उसे आपको डिस्टिब्यूट करना पड़ेगा अगर पांच साल के लिए आप आपका वो बेन फिट दे रहा है तो दस जार दस जार दस जार करके आपको पांच साल तक उसे दिखाना पड़ेगा और यह हम क्यों कर पार रहे हैं इस तरीके का काम क्योंकि हमां हमने यह मान रखा है कि बिजनस जो है अब बिजनस जो है हमारा इंफानाई टाइम तक चलने वाला है पांच साल तो कम से कम चलने ही वाला है अगर हम पांच साल तक उसके फायदे की जो बात कर रहे हैं कि पांच के पंच साल तक कैसे करना पड़ेगा तो ऐसा ना करना पड़े कुक्यों यह करना पड़े तो GPS कॉंसेप्ट हो गया अब आगे देख लेते हैं कि यह जो गोईंग कंसेप्ट है यह तो कह दिया कि अपना बिजनस जो है इंफानाइट टाइन तक चलेगा तो क्या हम कभी उस बिजनस को कैसा परफॉर्म कर रहा है कैसे उसके मतलब की उत्थान पर है पतन पर है हमाई प्रॉफिट हो रहा है यह हमें पता ही नहीं चलेगा फिर कोई चीजा खतम हुआ कोई कोई प्रॉसेस कमप्लीСТ हो तब नैं उसका आकलन कर पाएंगे कि हां भए यह है तो क्या है मुझे फाइदा दे रहा है नुक्सान दे रहा है तो इसके लिए हमें क्या करें इस समस्य के समधान के लिए क्या करता है यहां पर प्रियोडी City concept क्या करता है कि आपको एक खास period के लिए जैसे कि अगर वन येर की बात करें तो एक साल के बाद या को अपने यह स््टेटमेंस है आपके एक काउंट्स है यहां हमारा क्या साथ ही हमने फायदा किया नुकसान किया यह सब हम कर पाते हैं लेकिन उसे पहले देख लेते हैं क्या है अमारा तो एक्रूवल कॉंसेब्ट यह करता है कि जो भी हमारे जो इफेक्ट और ट्रांजेक्शनस हैं वो कैसे रिकॉर्ड हमे करने हैं तो वह म्रकंटायल बेशिज करने का कैंने क्या今日は क्या मतलब है कि j Aboriginal हमारा statement होने वाला है तो उसमें जिस period के लिए जो भी हमारा mockustch यह कॉस्ट है जो revenue एक्सपेंस है वह उसी period के लिए हम record करेंगे और क्या कहता है यह concept यह और क्या करता है कि जो भी हमारे जो revenue और cost हैं उन्हें में तब recognize करना है कि जब वह incur हो रहे हैं जब घटीत हो रहे हैं ऐसा नहीं कि हम पैसे का कि जब पैसे हमारे पास आएं तब हमें उन्हें करना है जैसे हमने दुकान का इजब से हमने तो कर लेना है ऐसा नहीं कि जब अगर मालो की कोई हमें उधार में लेके गया है वो अगले मन्थ हो पैसे देगा तो जब हमारे पास पैसे जब आ जाएंगे उस समय उसे एक नोलेज्य नहीं करना जब हमने जो कर दिया है उसी टाइम पे हमें अक नोलेज्ज कर लेड़ना इस इवेंट को साथजार रॉपए में इन्होंने पैसा मिला हैं अभी पचास जार ही रुपया उन्हें मिला है दस जार हो सके कि अभी थोड़े कुछ समय के बाद मिलेगा तो और पूरे प्रोसेस में उन्हें 5000 रुपय का कुछ एक्सपेंस भी करना पड़ा तो एक क्रूल कॉंसेट हमारा जो यह कहता है क्या करता है कि आपने पचास जार रुपया का जो एक तो आपका जो कॉस्ट क्या लगा पचास जार रुपय कहीं आपने कपड़ा जो खर्दा है डिचा कितने में साथ हजाल में शेहां इनमेलें वह Barn को 50,000 लेकिन आपको इस पूरे 60,000 कव करना जो आपने 50,000 में उसके में 20,000 को आ-पने पूरे 50,000 को हमको क्ना लेज चरना है तो यहां पर आगर बात की जाय तो ऐक पर मेंहारा चार्च में हमारा का 10,000 रुपय का प्रॉफिट तो ऐख कुम्ये समाजना है कि अब जो जितने पैसे आया है उसकी बात हमें नहीं करनी है जितने पैसे हमें टोटल में वो रहे हैं उसकी हम बात करेंगे कि प्रियोडी सिटी कॉंसेट्ट की तो हमने बात की ही कि हमारा जो बीजनेस जो गोइंग कंसेट में हमने क्या पढ़ा था कि बीजनेस जो हमारा है इंफानाइट तक चलने वाला है लेकिन प्रियोडी सिटी कॉंसेट्ट हमारा यह कहता है कि इंफानाइट तक ठीक है चलेग बना रहा है जो आपका उटेंट कर रहे हैं तो एक प्रिड़ेट जैसे कि अगर एक साल की बात करें को प्षॉत क्यूस्स जींचर कश्बात करें हम उसका लेका-ग्षे लुकुत देखना है है याली इपात करें जो हमारा सिरी सब्सक्राइब कमःते हैं तो पैप्रेटिरि आ फायदे हैं तो इससे हमें comparing का फायदा मिलता है कि हम पछे से हम अब कैसी इस्थिती में हैं हम progress में में या फिर पतन के रावे चल चुके है और क्या कट्ट और क्या फायदा होता हमें periodicity concept से कि हमें एक uniformity और consistent accounting को हम लोग यहां पर बनाए हुए रखते हैं जिससे क्या होता है कि uniformity रहने से कोई अगर बिजनस से अगर बाहर का जो person है वो भी उसे देखके समझ सकता है कि वो हर एक प्रिएड में मालों कि इस प्रिएड में मैंने कुछ जिस तरीके से मैंने काम करा है यह सब तो अगरे लेकिन कुछ वैसे भी होते हैं कुछ वैसे भी तरीके होते हैं जो जैसे कि आपका inventory का करना है कितना करना है तो इन सब के कुछ अलग अलग तरीके होते हैं वह जिस तरीके से मैं काम कर रहा हूं जरूरी नहीं कि आप भी उसी तरीके से काम कर रहा हूं लेकिन मैं जिस तरीके से काम कर रहा हूं तो जिस तरीके से मैं इस साल काम कर रहा हूं उसी तरीके से मैं अ तरीके से आप कर रहे हो आप भी उसी तरीके से यर यर आप उसे ही फॉलो करोगे ऐसा नहीं कि आप जैसे डेप्रिसियेशन काउंट का आकलन करने के लिए आप एक होता है रिटेंड डाउन वैलू आप अभी वह वैलू अभी यूज कर लिए फिर नेक्स टाइम को कोई यहां तरीका यूज कर लिए तो ऐसा नहीं चलेगा हर एक पीरिट के बाद आपने जो अपना जो तरीका अपनाया है वह आपको फॉलो करना ही है बात करते हैं कॉस्ट कॉंसेप्ट की और जो साथ-साथ यहां जो कोस्टेंस लिखे हुए हैं कोस्टेंस आपको लगातार ही करते जाने हैं कि क्योंकि कोउश्चन से कॉश्चन मैंने यहाप पे कापी भर-where के सवाल डाले हूए हैं और यह कोउश्चन भी बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाले क्योंकि जो अपने जो कॉंसेट यहाँ परसम रहा है उसकी जो समझेर वह एसेट्स है वह हमें अपरे जो पर्चेज प्राइस है उस पर एकनॉलेज करना है और प्रचेज प्राइस हमें क्या क्या हो जाता है तो cost of acquisition आपने कोई मैशेन्री खरदी है तो आपको कितने की पड़ी है वह आपका हुआ cost of acquisition वह मैशेन्री को आपको जो है warehouse जहां से भी आपने खरदा हो उस जगह से अपने जो है company है वहाँ तक लाने का कुछ transportation का चार्ज आपका लगा होगा तो वह भी इंक्लूड होगा साथ ही साथ इस्टॉलेशन का आपको चार्ज देना पड़ा होगा तो वह भी इंक्लूड होगा और साथ-साथ उस मसीन को जो कन्फीगर करने के लिए उसे रेडी टू यूज करने के लिए अगर कुछ आपको खर्चे करने पड़ रहे हैं तो वह सब आपको जो जो पर्चेज प्राइस है उसमें आपको इंक्लूड करके यहां पर आपको एकांट में सो करना पड़ेगा तो कौन-कौन से खर्चे हो गए तो एक तो आपने जो जिस प्राइस पर खरदी ट्रांसपोर्टेशन और फिर इंस्टॉलेशन और जो मेकिंग इट रेडी तो यूज करने के लिए आपको जो जो खर्चा करने पड़े अपने किसी एसेट्स को वह सब आपको यहां पर इंक्लूड करना है जैसे एक्जांपल के तोर पर देख लेते हैं कि जून 2005 को एन ओल्ड प्लांट वाज पर्चेज मैंने पुराना प्लांट खरद पचास लाख रुपए का किसे खरदा सीवा इंटर्प्राइस से मैंने खरदा और फिर एन एमांट ऑफ रुपीज 10,000 दस जार किस बात की खर्चा हुआ तो ट्रांस्पोर्टेशन का हुआ 10,000 का खर्चा 15,000 किस बात का हुआ तो 15,000 जो मैंने पुराना खरदा था उसे कु पचास लाख पांच हजार यह सो करना पड़ेगा एक और बात यहां पर ध्यान रखना कि जो कॉंसेप्ट आफ कॉस्ट है वो क्या है आपका हिस्टोरिकल इन नेचर है मतलब कि इसका एक पाइदा एक फायदा तो यहां करने में इसे काफी ज्यादा हो ज्यात हो जाती है क्योकि आपके पास प्रेटेन में मौझवड है कि यह मसेंडि जो है आपने या जो भी सामान जवाब कर दे थे यो इतने रुपए की खर दे थे तो वेरिफिकेशन काफी आसान हो जाता है साथ ही साथ कुछ आपका नुक्सान भी है क्योंकि यह टाइम को जैसे पैसे का समय के साथ उसकी जो वैलू कम होती जाती है इस फैक्ट को यह एक नॉलेज यह नहीं करता है तो कुछ फैयदे है तो कुछ नुक्सान भी है तो इस कोस्च ऑथ कॉंसेट हम नहीं देख लिया आगे बढ़ते हैं जो भी आपके transaction हो रहा हैं उसकी कम से कम तो दो इंटरी आपकी बनेगे ही बनेगे हुआ कि अश्यकザनक的話 को दो जगह कम से कम तो record आपको करना ही है उस इस आपको कोईfight transaction है या तो आपका debit हो जागे कहीं तो कहीं पे वो किसी के account में credit भी होगा ऐसा नहीं किसी debit debit ही हुआ और credit कहीं हुआ ही नहीं आपके लिए जो चीज debit है किसी और के लिए वो ही चीज credit भी हो सकती है तो इस बात का यह हमें ध्यान यहां पे रखना है और यह जो duality का को जो concept है यहीं से हमारा जो है accounting का equation है वो नि capital यह हमारा जो है बहुत ही important जो accounting का equation है और यह कहां से निकल के आ रहा है तो हमारा dual aspect concept से निकल के आ रहा है तो इस equation से हमें यह पता चल रहा है क्या पता चल रहा है कि जो asset है asset of a business are always equal to claims of owner and outsider owner का claim यहां पे क्या है capital जो है वह है आपका owner का claim और outsider का claim क्या है तो जो liability है वह है तो इन दोनों जो इन दोनों का जो claim है वह मिला के आपका asset बनता है तो यह काफी ज़्यादा important है और इसी पर हमारा जो है accounting का जो base है वह बनता है अब आगे देखते हैं क्या है हमारा revenue recognition concept क्या कहता है कि यह क्या कहता है कि इसे और भी क्या कहते है कि realization principle भी इसे बोलते है realization principle कहने का मतलब क्या है कि जैसे आपने कुछ अगर समान को अगर बेचा है ज़िए लीगल राइट टू रिसीव रिसीव इट एराइज आपने जो समान को बेचा तो आप बेचने के बाद आपको तुरत ही आपको एक वहां पे लीगल राइट आपको मिल जाता है कि आप मा रसन एक से इससे अगर यह आपका खरिदार है इसे बेच रहे हो तो आपके पास यह बेचने के साथ ही आपके पास एक अधिकार यहां पर आ जाता है कि 100 रुपे की वसूली आप इससे करो यह यह तो आप तूरत करो या फिर किस जो आपने जो वहां पे टर्म आगरेमेंट आपने जो डिसाइड कर रखा है उसके तहट करो तो यह आपके पास एक वहाँ पर लीगल आपका राइट आ गया जैसे कोई employer कोई employee है कहीं पर काम कर रहा है तो जैसे महीने का इंड हुआ महीने एक महीने तक उसने वहाँ पर अपनी service प्रोवाइड करी तो महीने के जो उसका जो डेट है जिस डेट को उसका सैलरी जो है उसके रेट होना चाहिए उस डेट के बाद उसे लीगल राइट मिल जाता है कि वह जहां से भी उसकी सैलरी मिल रहे है वहाँ पर वो क्लेम कर सके कि हां मेरी जो इतनी तन्खा है वो हमें अभी तक मिली नहीं आपका अधिकार बनता मेरा अधिकार बनता है यह लेना और आपको आपको यह देना है कि यह कहता है हमारा क्या revenue recognition concept को इसका कुछ exception भी हो जाता है को एक्सेप्षेप्सन कहो जाता है जैसे कि मानलों की अगर कंस्टरक्शन जैसे कोई ऐसा काम है कि जैसे breaker का तो कंस्टरक्षन का काम है तो कंस्टरक्शन का काम ऐसा नहीं कि तुरक ही आपने किसी कंश्टरक्टर प Cont ust Rar करा उसने तुरत आके विश्व कर्मा की तरह ऐसे करा और वह बन के तयार हो गया ऐसा तो होता नहीं है वह घ्रेजुवली धीरे-धीरे बनता है और यह बनने में दो साल तीन साल कभी कभी और ज्यादा समय भी लग जा सकते हैं तो क्या जो भी इसका जो एकनॉलेजमेंट हो रहा यह पूरे जो जो पीरियेड है उसके खतम होने के बाद होगा दो साल तीन साल जो जितना भी पीरियेड है वो जब बन के तयार हो जाएगा तब किया जाएगा जी नहीं तो यहां पे इसका जो एक्सेप्शन है यह यहां पे आ जात एक बात और जो इस कॉंसेप्ट के तार जो हम रेवेन्यू जो हमारा निकल के आता है तो रेवेन्यू जो हमारा जो आता है जो हम क्रेडिट पे सेल कर रहे हैं तो क्रेडिट सेल कर रहे हैं तो वह हमारा वह हमें हमें ऐसे ट्रीट करना है कि हमने जो पैसे जो हैं मिल चुके ह है तुस्ट क्रेडिट सेल्स आर ट्रीटेड एज डेवेन्यू ओन देट सेल्स आर मेड हम मैं अगर आज क्रेडिट पर कुछ समान की विक्री कर रहा हूं तो मुझे यह यहां पर इस जो रेवेन्यू रिकाउगनिशन कॉंसेप्ट जो है यह कह रहा है कि आप उसकी अक्नॉल तो मैचिंग कॉंसेप्ट क्या कहता है कि हमें जो हमारा जो एक्सपेंसेज और रेवेन्यू है उन्हें मैच करना है एक्सपेंसेज और रेवेन्यू को मैच कैसे करेंगे कि जिस रेवेन्यू को जेनरेट करने के लिए हम जो एक्सपेंसेज कर रहे हैं हमें उसी उनहीं का स रहा तो एक्जाम्पल ये क्या कर रहा है क्या रहा है कि मोहन पर चेज गूड़ों उस मोहन ने पंदर रुपय रुपय बेचे और इस दरमियान उसे जो है एक्सपेंसे जो इसने जो एक्सपेंसे जिसके हुए दो लाख पचास जार रुपए का एक्सपेंसे जुआ फॉर दिस एयर मतलब इसने 15 लाख रुपए का समान खरदा था और उसके फॉर फिक पार्ट को 18 लाख रुपए में बेचा और इस जो एक्सपेंस हो रहे हैं इस प्रोसेस को करने के लिए धाय लाख रुपए का उसका और कुछ खर्च हो रहा है और एकाउंटे नेट प्रोफिट एज रुपई इतना तीन लाख पचास जार रुपए का उसने नेट प्रोफिट अपने करा तो इसने किस कॉंसेप्ट को यहां पर यूज करा है तो जैसे यहां पर पंदर लाख रुपए के उसने जो खरिदार की थी इसका फोर्थ रिप कितना होगा कि 12 लाख ही होगा तो यहां पर जो हमें यह जो उसके पर्चेज है उसकी वैलू को लेना है पूरा 15 लाख को यहां पर नहीं लेना है तो यहां पर देखो 12 लाख की इसने क्या की खरिदारी की और बेचा कितना ही में इसने ने 18 लाख में बेचा और दो लाख 50 जार उपय का इसका और मिसलीना कुछ खर्चे हो रहे हैं तो दो लाख 50 जार यहां पर अभी और एड हो जाएगा और इसके जो टोटल जो प्रॉफिट बचेगा मतलब कि 14.5 इसके खर्चे हो हुआ तो यह यहां से आपको यह किस कॉंसेट का यूज कर रहा है तो यह मैचिंग कॉंसेट का यूज कर रहा है यह पूरा का पूरा जो हमारा जो पर्चेज है उसे यहां पर एकांट में नहीं लेना है जो जिस रेवेन्यू जिस एक्सपेंस को हम जहां पर जिसके जिसके रेफरेंस पे जिस दौरान हम लोग कर रहे हैं सिर्फ उसे ही लेंगे चलिए तो हमने समझ लिया मैचिंग कॉंसेट अब आगे देखते हैं कि क्या है हमारा जो कंजर्वेटिज्म है यह क्या कहता है इसे कंजर्वेटिज्म कॉंसेट का इसका एक और नाम है प्रूडेंस कॉंसेट विसे कहते हैं यह कि यह जो प्रूडेंस कॉंसेट है यह कहता है कि जो भी हमारे जो प्रॉफिट्स हो रहे हैं उन्हें है इक्रम होने वाले हैं उन्हें हमें तब तक इख नहीं करना है जब तक वह य हो नहीं चुके हूं और जो भी हमारे जो लौसे हैं उन्हें क्यों से को हमें उसी वक्त एक्रम डॉलम्श कर लेना है यह जब उसकी थोरी सा स little city दिखाई करनास यह आपका कहता कहता है यह तो यह एकर करते हैं उनको क्या करते हैं कि अंड़रेस्टिमेट करके दिखाते हैं खर्च зачем लॉसेज हैं उन्हें ओर सप्तिमेट करें देखाया हुए रहते हैं वह ऐसा क्यूंकि अगर जो लॉसेज हैं ठीक है अभी हुए नहीं है लेकिन अगर वो सही में अगर हो गया तब तो फिर हमारा मतलब की काफी जार वह गलत बात है अगर लॉस होना तो बीजनस में ऐसे गुना तो हम लोग सव्धानी च्थान पर क्या करते हैं कि जो हमारे प्रॉफिट हैं उन्हें हम हम लॉस्टंड करते हैं वह कम करके यह में लॉसेचे का भी सिर्सक्राइट करें, गुशिट्यूश नहीं। यह आपका कहता है आपका प्रुदेंस कॉंसेप्ट फिर नेक्स्ट क्या हमारा तो कंसिस्टेंसी कॉंसेप्ट है तो कंसिस्टेंसी कॉंसेप्ट का हमने पहले भी किया था इसके बारे में कि यह क्या कहता है कि आप जो इस इस कंवेंशन को फॉलो कर रहे हो तो कंसिस्टेंट इसलिए आपको उसी कन्वेंशन को फॉलो करते जाना है इससे हमारा क्या फाइदा हो जाता है तो फाइदा यह होता है कि कि हमारा जो जिस प्रिंसिपल को हम फॉलो कर रहे हैं तो एक तो अगर हम किसी प्रिंसिपल को के तहत हम काम कर रहे हैं तो उससे हमारा जो है डेवियेशन है वह नहीं होता है साथ ही साथ हमारे जो इनुफर्मिटी है वह बनी हुई रहती है एक ही तरीके के हम पैटर्न को हमे सबस्क्राइब मतलब कर लिया कि हाँ 60 देज में आपको चार लाख रुपे का पेमेंट कर दिया जाएगा तो एज रिजल्ट अब इस ट्रांजेक्शन क्या हो रहा है टोटल जो है उसका एसेट है सब्सक्राइब आपका सही अंशर है यह आप देखके बताओ इसका क्या होगा इसका सही अंसर जो इहां पर प्रोसेस देखो तो हो क्या रहा है तो अरुन ने कार की परचेजिंग की तो उसके पास कार एज एसेट वहां पर बढ़ जा रहा है हैं साथ ही साथ उसकी एक Lakh रुपय का वहां पर पेमेंट किया हैं जो भी डाउन पेमेंट कर रहा है उसने एक Lakh कर रहा है तो Lakh रुपय से उसकी asset पहले cash थी वह घट गई है लेकिन शाथ ही साथ उसके उपर एक liability भी आ गई है कि 60 days में उसे वह को पे भी करना है तो कौन सा एसेट बढ़ रहा है क्या हो रहा है यह आप देखके इसे स्टॉल्व करो और एक और जो हमारा concept है concept है हमारा full disclosure concept यह क्या कहता है कि आपने जो भी आप जो नॉर्मस आप इस्तेमाल में ला रहे हो जिश कंवेंशन को आप कर रहे हैं उसे आपको disclose करना है ऐसा नहीं कि आप अपने बिजनस के अंदर ही उसे सिमेट कर रखे हुए हो और बाहर के बल्ड को पता ही नहीं चल पा रहा है कि आप किस पैटरन को आप कर रहे हो ऐसे क्या होगा कि अगर आप information को डिस्क्लोज नहीं करोगे तो आप जो कोई भी रिपोर्ट पॉब्लिश करोगे तो सामने वाले को समझने में मुश्किल मुश्किलात वहां पर आ सकते हैं कि यह किस कंवेंशन को यहां पर फॉलो किया गया है पता ही नहीं चल रहा है तो उन सब से बचने के लिए हम क्या करते हैं कि जो हम जो पैटर्न जो कंवेंशन जो फॉलो कर रहे होते हैं उन्हें हम डिस्क्लोज करते हैं डिस्क्लोज कैसे करते हैं तो जो फूटनोट्स होते हैं जो फाइनेंशल स्टेटमेंट्स के जो हमारे फूटनोट्स होते है है उनमें यह सब जो यह सब बातों को हम डिस्क्लोज करते हैं और ऐसा नहीं कि यह कंवेंशन इसलिए हम करते हैं आप नहीं करोगे तो यह आपके उपर कारवाई भी हो सकती है क्योंकि यह जो और रेगुलेटिंग बड़ी है से भी यह भी काता है कि यह मैंडेटरी है आपक concept है उसके बाद हम देखेंगे कि क्या है हमारा fundamental accounting assumption next है हमारा क्या materiality concept है यह क्या करता है कि जो हमारा accounting है वो should focus on material facts वो accounting जो है हमारा material facts पर focus करता हुआ होना चाहिए तो यहां पर जानने की बात है कि material facts है क्या तो material facts क्या है तो वैसा कोई भी fact जो की आपको ये बता वैसा कोई fact जिससे आप कोई अगर decision आप लेने वाले हो आपका decision प्रभावित हो रहा हो तो वह एक material fact हो जाता है जैसे for an example एक theater है theater में 150 लोगों को बैठने capacity है अब यहां पर जो ओनर था उसने क्या करा कि इसमें कुछ reconstruction का यहां पर काम करा अब यह capacity इसने increase करवा के 250 कर दिया और जो सांड की quality थी वह सब भी काफी ज़्यादा improve हो गए तो यह आपका material fact हो गया क्योंकि इस information के बाद इस fact के बाद जो जो audience है जो वहां पर टिकट लेके इस theater में आने वाला है उसकी जो decisions है वह प्रभावित होने वाली है कैसे प्रभावित होगी इस तरीके से प्रभावित होगी क्योंकि अब यह जो आपने जो काम कर रहा है इस से अब यह market में अब यह बात फैलेगी कि वहां पर जो काफी ज्यादा facilities है वह इंप्रूफ कर दी गई है तो आप उसमें जा के देखना चाहोगे कि हाँ यह जो improvement हुआ है कौन सा improvement हुआ है कैसा improvement हुआ है वह जिस तरीके की बात हो रहे है इसे ही में वैसा है भी या नहीं है तो यह का जो financial statement है वहां पर आपको बताने की जरूरत है कि चलिए तो यह जो concept है इसकी बात तो हमने कर ली अब जो हमारा क्या है कुछ assumptions हैं तो assumptions इन ही concept पर आधारित हम लोग अपना कुछ assumptions create करते हैं जैसे यह तीन तो हमारा जो basic assumption है यह हमारा जो fundamental accounting assumption जो कहा जाता है वह हमारे यही है एक तो हमारा क्या going concern जो हमारा business है वह ऐसा नहीं कि साल दो साल तक चलेगा वह काफी लंबा समय तक indefinite period of time के लिए चलेगा एक और क्या है हमारा consistency है हम जिस pattern को follow कर रहे है अभी उसी pattern को कल भी follow करेंगे next year भी करेंगे और उसके next year भी करेंगे मतलब अपने pattern से हम change नहीं होंगे जो हमारा जिस principle जो इस तरीकों का हम follow कर रहे है ऐसा नहीं कि बिल्कुल करेंगे ही नहीं करेंगे लेकिन जब तक कि कोई ऐसी विशेश परिस्थिति प्रकट नहीं हो जाए हम वह जो हमने जो consistency maintain कर रही है उस consistency को हम लोग आगे continue करेंगे और हां यह सब यह सब जो pattern थे यह हम change कर रहे हैं अब से next हम यह pattern अब आगे की तरह आगे हम यूज करने वाले हैं तो यह आपका क्या है कि consistency है और एक क्या है एक क्रूल है तो एक क्रूल क्या है हमने उपर concept के दौरान यह हम देखी लिए चुके हैं चलिए ठीक है यह सब जो या फिर एक जो questions का एक अलग वीडियो ही बना दिया जाएगा उससे आप उसे आप मैच कर सकते हो चलिए ठीक है मिलते हैं अगले lecture में थैंक यू